नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अनूँ और आप देखे हैं हज़ी की विडियोज चानल आए नज़र डालते हैं आज की कुछ महत्पूर खबरों की आप जिला उमरिया कलेटरेट कारियाले में सिकायत करताओं यो बिजली के समस्या एवं अन्य समस्याओं खोले कर कलेटरेट कारियाले में आता सिकायत पत्र प्रसुत किया है जहां बिजली समस्याओं खोले कर ग्राम बेलदी के सरपंच एवं समस्याओं ने सिकायच करते हुए बताया कि बिगत 6 मां से हमारे हां कार्टांस फार्मर जला हुआ है जिसके सिकाय सासों प्रसासों के समख्च की गई है लेकिन आज दिनांक तरगरामिरों की समस्याओं का नीरा करण नहीं किया गया बिजली ना होने से पुरा अंधकार मचा हुआ है बच्चों की पढ़ाई प्रभावित हो रही है किसानों की खेती पर भी घरा असर पड़ा है एवं सर्क दंस की घटनाओं में भी बड़ोतरी हो रही है लोगों के कुछ घरों में दिब्यान बुजुर्द बिमार वेक्तियो को भी भारी परिसानियों का सामना करना पड़ रहा है इसके सांसाथ बिबीन समस्याओं को लेकर भी हम ग्रामिट जन बहुत परिशान है एवं इसके पूर्व में भी कलेक्टर एवं बिजली विभाग से सिकायत की गई थी लेकिन समस्याओं का कोई भी हल नहीं किया गया इसलिए आज फिर हम लोग अपनी सिकायत सेकर कलेक्टर एवं बिजली विभाग के समख्ष आये हैं और यह मांग करते हैं कि जल्द हमारी बिजली समस्याओं का नीरा करन किया जाए अने था आगामी समय में हम ग्रामिट जन उग्र आंदोलन करने के लिए मजबूर हो वदेश आसन प्रसासन की होगी पेशे उमरिया से संकशिंगी खास रिपोर्ट जी मेरे यहां टास्परमा चे माय से जला हूँ रहा है कई दिनों से मतलब लाइट का विवस्ता नहीं हो पा रहा है और जो बच्चे लोगें पढ़ने ही पा रहे हैं और यह सर्पर मतलब खेती किसानी मतलब जो है तो पूरा मतलब वह हो चुकी है सुख चुकी है यह अर् अब जो बहुत समीश्या है और यह आच्छा माय से ट्लास्पार्वर जला हुआ है हमारे यहां के पच्चों पढ़ने में समस्या जा गही है हम किसानों की खेती जो है वो शूप चुकी है और हमें ट्लास्पारव प्रदाद नहीं किया जाता है कि अपनी समस्या क्लेक्टर साहब को भी आकर के और बताए हैं विद्व भाग को भी बार बार जाकर के आवेजन देते हैं और उनसे दिवेदन करते हैं कि हमें प्रदाद की जाए लेकिनास तक हमें किसी भी तरीकी से प्रदाद नहीं कि छोटी बिल्दी से लंगला याद को बोल रहा हूं हमारे चोटी बिल्दी का टास फार्मा याद 6 माय से जला हुआ है और वहां पर भारी समिख से हाए बच्चे पढ़ने ही रहा है किसानी जो करें है किसानी च्छेती सूख रही है अब खात भी लिए है उसका पैसा कहा से पाएंगे तो देगे हमारी च्छे